खरगोन जिले में लागडाउन के चलते किसानों को बड़ी दिक्कतों के दोर से गुजरना पड़ रहा है इसका पता तब चला जब भारतिय किसान संग अपनी मुलभूत मांगों को लेकर सड़कों पर उत्रे और जीला प्रसासन को मुख्य मंत्री के नाम ग्यापन सोपा दरसल खरगोन जिले के राष्टी किसान मद्दूर संग ने किसानों को मिलने वाली मूलभू सुविधाओं को लेकर जिला कलेक्टरों के अपन सोपा जिसमें किसानों ने मांगों का उल्ले करते हुए मीडिया सर्चा में इस बात का खुलासा किया कि लॉकडाउन के अंतरकत किसानों को आर्थिक मंदी के दोर से गुजनना पढ़ आए वही हर मामले में किसानों का दोहन हुआ है और राहत पाने के उद्देश्चे को लेकर मुख्य मंत्री का उगोत कराना हमारे जम्मेदारी है जिससे किसानों का उत्थान हो सके खरगोन से अजितिवारे की रिपो जल्दमात की जाए और आज जो सहीत किसान देवस जो हमारे मनसर बोलीकान में किसान सहीद हुए पे उनको उसके रूप में सहीत किसान दिवस के रूप में मनाया गाया जो हमारा मुख्य उद्धेश यह है कि किसानों की समस्या की किसानों को पूर्ण तरह MSP दी जाए ताकि किसान किसी प्रकार से कोई चीज नहीं चाहता किसानों को उसकी फसल का भाव मिला जाए अभी मत्का जो है 7800 रुपे बीक रही है करोना में किसानों का 12-1300 रुपे बीका फिर भी किसानों ने जो है 70 साल से किसान इस तरहस्ति को जहल रहा है लेकिन सरकार सहर दिन तक इस तरहस्ति को नहीं जहल पाई तो हमारा ये उद्देश है कि सरकार बड़ी-बड़ी बाते ना करते हुए इस बात पर ध्यान दे कि वास्तों में किसान 70 साल से देश की इस इस्थिती को निपट रहा है आप सहार दिन तक इस करोना की महमारी में नहीं निपट पाए किसानों पर ही देश चल रहा है इस बात का पूरे हर व्यक्ति को ये बात समझ में आ गई कि वास्तों में अगर किसान नहीं हो तो ये देश नहीं चले इसलिए किसान भाईयों की भी सरकार सुने प्रसासन के लोग भी सुने ताकि किसानों को उसकी फसल का मूल्य मिले किसानों का पूरा कर्जा माफ हो तब ही किसान खुश होगा और खुश्याल होगा धीरज मिस्रा राष्टी किसान मज्जूर महासम जीला उपध्यक्ष हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें